हॉलोवीन का टाइम चल रहा है, वहाँ एक हस्बैंड वाइफ अपने घर में बैठे हैं और हॉलोवीन में छोटे बच्चे अलग अलग किस्म के कॉस्ट्यूम पहन के घर घर जाकर चॉकलेट मांगते हैं। था वैसे ही उस हस्बैंड वाइफ के घर बच्चे आता है और चॉकलेट मांगते हैं और हस्बैंड वाइफ बाहर आके उन बच्चों को चॉकलेट देते हैं और उनकी कॉस्ट्यूम की तारीफ करते हैं कि आप बहुत डरावने लग रहे हो। ये बोल के वो हस्बैंड वाइफ अपने घर में चले जाते हैं और उनके पास अब कोई चॉकलेट नहीं है। अगर आपके पास चॉकलेट ख़त्म हो जाती है तो आपको अपने घर के बाहर की लाइट बंद करनी होती है, पर वो लोग लाइट बंद करना भूल जाते हैं और उनके दरवाजे पर कोई आकर ठोकता है। पर वाइफ हस्बैंड से पूछती है, क्या तुमने लाइट बंद की था? हस्बैंड बोलता है, सॉरी मैं भूल गया। तो वाइफ बाहर जाती है और वहाँ देखती है एक लंबा लड़का कंकाल वाली कॉस्ट्यूम पहन खड़ा है और वो डर जाती है और उससे बोलती है, तुम काफ़ी लंबे हो, मुझे माफ़ करना, हमारे पास चॉकलेट ख़त्म हो चुकी है। तो वो लड़की उससे बताता है, आपने लाइट बंद नहीं की। फिर वाइफ बोलती है, हम भूल गए, मुझे माफ़ कर दो, पर हमारे पास कोई चॉकलेट नहीं है और दरवाज़ा बंद करने लगती है। तभी वो लड़का दरवाजे में पैर दल के दरवाज़ा बंद करने से रोक लेता है। वो देखकर उसके हस्बैंड वहाँ आ जाते हैं और उससे बोलता है, देखो हमारे पास कोई चॉकलेट नहीं है। और फिर वो लड़का उसे लाइट दिखाता है। थी हस्बैंड बोलता है, हमारे पास कोई चॉकलेट नहीं है। फिर वो लड़का हाथ से कुछ करता है और उनके घर से एक जोर की आवाज़ आता है। जैसे हस्बैंड वाइफ घर के अंदर देखते हैं, बाहर वाला लड़का गायब हो जाता है। फिर वो लोग दरवाज़ा बंद करके घर में चले जाते हैं और वाला हस्बैंड वाइफ को बोलता, शायद हमें पुलिस को बुलाना चाहिए था। वाइफ बोलती है कि भी ये बच्चा है और मस्ती कर रहा है, कोई टेंशन की बात नहीं है, बचपन में सब मस्ती करती है। और वाइफ अपना काम करने के लिए अंदर चली जाती है। हस्बैंड फ्रिज में से बियर निकला के पीने लगता है और उससे फिर से दरवाजे की आवाज़ आता है। वो बाहर जाकर देखता है पर उससे वहाँ कोई भी दिखता तो वो बोलता है, क्या बात है कि सच में डर गया बच्चे, अब घर जाने का टाइम हो गया। और जैसे ये बोलकर वो पीछे घूमता है, वो लड़का अचानक उसके सामने आ जाता है। वो ताली बजा के बोलता है, अब घर जाने वाला वक्त हो गया है। था वो लड़का अपने दोनों हाथ खोल के उससे दिखता है, उसके एक हाथ में लिखा होता है जादू या चॉकलेट। था हस्बैंड उस लड़के बोलता है, चॉकलेट था नहीं है, ठीक है तुम जादू दिखाओ। तो वो लड़का कार्ड्स निकलता है और उससे जादू दिखाने लगता है और उसका जादू देख में लड़का उसकी तारीफ करता है और उससे घर जाने के लिए बोलता है। तभी जादू करते करते वो एक चाकू निकलता है और हस्बैंड के गले को काट देता है और उससे मार देता है। वहाँ घर के गार्डन में वाइफ अपना काम कर रही होती है, वहाँ को लड़का अचानक आ जाता है। वाइफ डर जाती है। फिर वो वाइफ को भी पूछता है कि जादू या चॉकलेट। वाइफ उससे बोलती है, तुम्हें ये से जाना होगा वरना मेरे हस्बैंड पुलिस को बुला लेंगे। वो लड़का जबरदस्ती उससे जादू दिखाने लगता है, अपनी टोपी दिखाता है उससे जो कि खाली है और वाइफ उससे देखती है और बोलती है, हाँ ये खाली है। अब फिर वो लड़का एक रस्सी निकलत है और उस टोपी में डाल देता है और उससे बोलता है, टोपी में हाथ डाल के देखो। तो वो टोपी में हाथ डाल के देखती है और उसे उस टोपी में से एक कटा हुआ कान मिलता है और वो डर के भागने लगती है। जब वो भागने की कोशिश करती है तभी देखती है उसके पैर था रस्सी से बंधे हुए हैं और वो गिर जाती है और भागने की कोशिश करती है और उससे बोलती है, तुम्हें क्या चाहिए? फिर वो लड़का उससे भी चाकू से मार देता है और अपनी टोपी उठा के दूसरे घर के दरवाजे पर चला जाता है और वहाँ उससे लाइट चालू दिखती है था वो दरवाज़ा ठोकता है, एक आदमी बाहर आता है और उससे चॉकलेट देता है और उसे पूछता है, क्या तुम्हें कोई जादू आता है? कहानी खत्म। अब जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो।